हेलो फ्रेंड्स तो आज हम करेंगे क्लास एक साइंस का चैप्टर नंबर नाइन जिसका नेम है the living organism and their surrounding. इसमें हम बात करेंगे सेल्यूलर ऑर्गेनिज्म की। और living things are made up of cells. जो अपन लोग अपन लोग जो लिविंग बींग्स होती है, जो प्लांट्स होते हैं और अपनी बॉडी किससे मिलके बनी है? सेल। तो सेल को ही अपन क्या बोलते हैं? सेल को अपन बोलते हैं cellular organism. Cell is the basic unit of life. तो जो सेल है, सेल क्या है? अपनी बॉडी का बेसिक यूनिट है। Some are made up of single cell. और जो एक सेल होता है जिसका नाम है यूनिसेल्यूलर, यूनिसेल्यूलर ऑर्गेनिज्म, ये एक सेल है। तो ये क्या एक सेल से मिलके बना है, एक सेल से मिलके बना है यूनिसेल्यूलर ऑर्गेनिज्म। तो वो कौन कौन से है? इनके एग्जाम्पल है एमोबिया। तो एमोबिया भी एनी एनी यूनिसेल्यूलर ऑर्गेनिज्म के अंदर आता है, यीस्ट एंड बैक्टीरिया। तो ये तो एक सेल से मिलके बनता है। Some are made up of more than one cell. और कुछ सेल ऐसे होते हैं जो एक से नहीं, वो बहुत सारों से मिलके एक बनता है। तो उसके एग्जाम्पल देखते रहते हैं अपन ह्यूमंस, प्लांट्स। तो ह्यूमन और प्लांट्स किससे मिलके बनते हैं? अपने बहुत सारे सेल से मिलके अपनी जो बॉडी है वो बनी है। They are called multicellular organism. तो वो कौन से है? वो है मल्टी सेल्यूलर ऑर्गेनिज्म जो बहुत सारे सेल से मिलके बनते हैं। और जो सेलुलर ऑर्गेनिज्म है ये एक सेल है, तो एक से मिलके बनता है वो है यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म। और जो बहुत सारों से मिलके बनता है वो है मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म। तो ये तो था सेलुलर ऑर्गेनिज्म के बारे में। अब हम आगे बात करेंगे, अब हम बात करेंगे न्यूट्रिशंस के बारे में। Plant prepare their own food by doing photosynthetic in stomata. जो प्लांट्स होते हैं, प्लांट्स के अपना जो फूड है, उनका जो खाना है वो खुद बनाते हैं। वो किसके हेल्प से बता बनाते हैं अपना भोजन? फोटोसिंथेसिस। वो फोटो फोटोसिंथेसिस प्रोसेस से अपना खाना बनाते हैं। तो फोटोसिंथेसिस का मीन क्या होता है? जब जो सूरज है, सूरज जब है ना प्लांट्स पे, वो अर्थ पे तो रोशनी डालता है, तो अर्थ के अंदर प्लांट भी है, तो प्लांट पे रोशनी जब डालता है वो सन, तो कौन सी प्रोसेस आती है उसके अंदर से? फोटोसिंथेसिस। फोटोसिंथेसिस वो क्या, जो प्लांट्स होते हैं वो खुद खाना बनाने लग जाते हैं। तो प्लांट्स को सन भी चाहिए, प्लांट्स को सन की लाइट भी चाहिए, वाटर भी चाहिए और सॉइल भी चाहिए। तो प्लांट्स को ये तीनों चाहिए, लेकिन ज़्यादा ज़्यादा उनको अपना खाना बनाने के लिए चाहिए सन की ज़रूरत है। तो ये आते हैं फोटोसिंथेसिस प्रोसेस में इन स्टोमेटा के अंदर। आर कॉल्ड प्रोड्यूसर्स. तो वो क्या कहलाते हैं? प्रोड्यूसर्स। तो प्रोड्यूसर्स क्या होता है? जो अपना खाना खुद बनाते हैं, तो वो क्या कहलाता है? प्रोड्यूसर्स। एनिमल आर डिपेंडेंट. और जो जो प्लांट्स है तो प्लांट्स पे कौन निर्भर रहता है? एनिमल। जो जानवर होते हैं, जानवर रहते हैं प्लांट्स के ऊपर निर्भर रहते हैं animals. So they are called heterotrophs. तो वो क्या कहलाता है? हीट्रोप्स। तो हम अब प्रोड्यूसर्स, तो जो स्टोमेटा है हम उसकी बात करेंगे। तो स्टोमेटा क्या होता है? जो प्लांट्स होते हैं, तो ये प्लांट्स की लीव्स हैं, तो प्लांट्स की लीव्स है तो इसके बीच में क्या छोटे छोटे छेद होते हैं। किसी किसी प्लांट्स के अंदर क्या छोटे छोटे छेद होते हैं, तो वो छेद होते हैं उसको अपन क्या बोलते हैं? स्टोमेटा, है ना, उसको अपन स्टोमेटा बोलते हैं। तो ये तो था न्यूट्रियस, न्यूट्रिएंट के बारे में। अब हम आगे बात करेंगे, अब हम बात करेंगे रेप्स रेस्पिरेशन सिस्टम की। Human takes oxygen and release CO2, plants exchange gases. Humans जो अपन लोग हैं तो अपन क्या लेते हैं? ऑक्सीजन। अपन ऑक्सीजन लेते हैं और क्या छोड़ते हैं अपन लोग? अपन लोग छोड़ते हैं CO2, carbon, carbon dioxide. अपन CO2 छोड़ते हैं। प्लांट्स एक्सचेंज, एक्सचेंज गैसेज। जो प्लांट्स होते हैं, प्लांट अपनी गैस को बदलते हैं। तो जैसे जैसे अपन ने ऑक्सीजन ली, ऑक्सीजन अपन लेते भी हैं, अपन ने ऑक्सीजन ली तो प्लांट्स क्या लेते हैं? प्लांट्स लेते हैं CO2, है ना, और अपन छोड़ते हैं CO2, तो प्लांट्स लेते हैं CO2, और प्लांट छोड़ते हैं ऑक्सीजन तो अपन ले लेते हैं ऑक्सीजन। तो अपन एक दूसरे प्लांट्स और ह्यूमंस तो ये भी एक दूसरे पे निर्भर रहते हैं। और प्लांट्स पे जो एनिमल्स होते हैं, एनिमल्स भी निर्भर रहते हैं प्लांट्स पे। अब हम बात करेंगे ग्रोथ की। तो ग्रोथ मतलब जैसे जैसे अपन बड़े होंगे तो अपनी हाइट बढ़ेगी। All living organism are growing. जो लिविंग, जो भी लोग सांस लेते हैं, तो सांस कौन कौन से लोग देते हैं? जैसे एनिमल्स हैं तो एनिमल्स भी सांस लेते हैं, ह्यूमंस तो ह्यूमंस भी ऑक्सीजन लेते हैं और प्लांट्स भी। तो अपन सब ऑक्सीजन लेते हैं, जो जो सांस लेते हैं वो ग्रोथ होते हैं, are growing. It take addition of new body material, और फिर क्या नई बॉडी का मटेरियल है। तो प्लांट्स पहले इतना सा होता है, फिर कई दिनों बाद वो आसमान को छू लेता है। तो प्लांट्स भी बहुत बड़ा होता है और अपन सबकी हाइट बढ़ती है, जो जो सांस सांस लेता है उसकी हाइट बढ़ती है। तो हमने जान लिया रेस्पिरेशन सिस्टम और ग्रोथ के बारे में। तो इसी के साथ हमारा क्लास सिक्स साइंस का chapter number nine nine the living organism and their surrounding complete होता है। अगले वीडियो में हम अगले चैप्टर की बात करेंगे। Thank you so much.